मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल स्थित एंस अस्पताल में भारी हंगामा हो गया. यहां नर्सिंग स्टाफ ने डॉक्टरों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है. एंस में पदस्थ करीब 1200 स्टाफ धरने पर बैठ गई है और डॉक्टरों के खिलाफ कारवाई करने की मांग की जा रही है. उनका कहना है कि उनके साथ अभधरता की जाती है और शिकायत के बाद उनके उपर ही करवाई की जाती है. उनके धरना की वज़य से चिकित्सा सुविधा प्रभावित हो गई है. दरसल प्रदेश के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल AIIMS की नर्सिंग स्टाफ का आरोप है कि डॉक्टर उनके साथ अभधरता करते हैं. साथ ही गाली गलौच करते हैं. जब मामले की शिकायत प्रबंधन से की गई, तो प्रबंधन ने उल्टा उनके खिलाफ ही एक्षन लेते हुए नोटिस जारी कर दिया. इसके बाद उन पर कठोर कारवाई की धमकी भी दी गई, मतगणना को लेकर कॉंग्रेस की तयारिया तेज, सभी प्रत्याशियों को दो चर्णों में दी जाएगी ट्रेनिंग, इस मामले को लेकर EC को लिखा पत्र, इसके बाद प्रबंधन और डॉक्टरों की मिली भगत का आरोप लगते हुए नर्सिंग स्टाफ ने काम बंद कर दिया है, इस धरने की वजह से कई डिपार्टमेंट के कामकाच ठप हो गए हैं, एक तरफ नर्सिंग स्टाफ धरना दे रही है, वहीं दूसरी और अस्पताल में भरती मरीजों की जान पर बनाई है पर बनाई है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें